दोस्तों, अगर आपकी voter id को ओरिजिनल ही आपको चाहिए और वो भी होलोग्राम लगा हुआ, यानी कि ओरिजिनल जो voter id रहती है सेम टू सेम आपको उसी प्रकार की voter id चाहिए, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास रहने वाला है, क्योंकि उसमें सारी डिटेल में बताने वाला हूँ कि आपकी voter id को आप किस प्रकार से आपके घर पर ही पोस्ट करवा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जैसे अगर आपके पास voter id है और उसको अगर आप प्रिंट करवा रहे हैं, कहीं से पी वी सी पर ले रहे हैं, तो उसमें दोस्तों होलोग्राम नहीं आता है और उसी कारण से आपको कहीं पर भी वो ओरिजिनल जो voter id रहती है उसी प्रकार से आपका काम नहीं करती है। इसलिए दोस्तों ये जो प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ इसमें कंप्लीट होलोग्राम वाली प्रोसेस रहेगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। सबसे पहले हम ब्राउज़र पर लिखते हैं गूगल, ठीक है। गूगल पर जैसे ही जाएंगे यहाँ पर आपको लिखना रहेगा voter E C I dot M P dot government dot in, ये वेबसाइट रहेगी। यहाँ पर देखें, मैं आपको मार्किंग करके दिखा देता हूँ, voter E C I dot G O V dot in ये वेबसाइट रहेगी। इसी के ऊपर आपको जाना रहेगा। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखते हैं इस प्रकार का डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन रहेंगे, एक तो रहेगा लॉगिन का, दूसरा रहेगा आपके सामने साइन अप का। तो इन दोनों में से अगर आपके पास पहले से ही आपकी आईडी बनी है तो डायरेक्ट आपको लॉगिन करना रहेगा, अदरवाइज साइन अप करेंगे। साइन अप करने के बाद दोस्तों सबसे पहले इसमें mobile number आपको एंटर करना है। जीमेल आईडी अगर है आपके पास तो आप डाल सकते हैं और आपका कैप्चा कोड डालने के बाद इसे कंटिन्यू पर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये कंप्लीट होने के बाद जैसे आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार की डिटेल आ जाएगी। आपका नाम, लास्ट नेम और आपका पासवर्ड, और पासवर्ड को भी आपको दो बार टाइप करना रहेगा, ठीक है। ये कंप्लीट होने के बाद रिक्वेस्ट ओटीपी ये वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा, ठीक है। जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने जो mobile number आपने दिया है उसी के ऊपर आपके पास ओटीपी आएगा, ठीक है। अब इसके बाद में देखते हैं, अगर आपका पहले से ही बना है और उसका पासवर्ड आपको नहीं मालूम है तो फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपका जो नंबर, जो नंबर आपने दिया था पहले, उसी नंबर पर ही आपके पास ओटीपी आएगा, ठीक है। यहाँ पर एक पासवर्ड मांगेगा पहले कि भैया पासवर्ड आपका कंफर्म करवाइए। दोनों जगह आपको पासवर्ड रिसेट करना है, इस पर भी आपको ओटीपी जाएगा एंड then इसको सबमिट करना रहेगा, आपका पासवर्ड रिसेट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखते हैं हम ये कंप्लीट प्रोसेस होने के बाद में जैसे हम वापस से इसे लॉगिन करते हैं, कुछ इस प्रकार की एरर भी आती है आपके सामने, तो कैप्चा की एरर रहती है, ठीक है। इसे लॉगिन किया हमने, यहाँ पर कुछ इस प्रकार की डिटेल आपके सामने दिखेगी। फॉर्म नंबर एट ये वाले ऑप्शन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना रहेगा, ठीक है। ये क्लिक करेंगे जैसे ही आप, आपके सामने यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर, इसमें या तो आप सेल्फ कर सकते हैं या फिर अदर भी कर सकते हैं। अब इन दोनों में से मैं जैसे अदर करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर आपको जो है, जो, जो भी voter id नंबर आपके स्वयं का हो या किसी दूसरे का है, उसमें आप नंबर डालेंगे।
और यहाँ पर आपका voter ID number type करने के बाद इसे सबमिट करेंगे। जैसे सबमिट करेंगे उसकी पूरी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे इसमें आपके सामने चार ऑप्शन दिखने लगेंगे। इन चारों ऑप्शन का अलग-अलग काम रहता है, जैसे शिफ्टिंग ऑफ रेसिडेंट यानी कि आपका कहीं पर आपको एड्रेस शिफ्ट करना हो, या दूसरा रहता है इसमें करेक्शन का। करेक्शन अगर आपको करना है तो सेकंड वाला लेंगे। इसके बाद जो तीसरा वाला ऑप्शन है हमें इसी को लेना है। और जो चौथा वाला ऑप्शन रहता है इसमें भी आपको जो है डिसेबिलिटी अगर कुछ दिखाना रहता है तो वो हो जाएगा। हमें जो है थर्ड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है एंड then उसे सेलेक्ट करने के बाद ओके वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करने के बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद देखेंगे दोस्तों ये सारी जानकारी आ चुकी है। यहाँ पर इसको नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पर आप देख लेंगे आपकी voter id और आपका नाम भी आ जाएगा। अब इसके बाद में देखेंगे ये वाला ऑप्शन के ऊपर ध्यान रखना है कि इनमें से आपको किसी एक चीज़ के ऊपर क्लिक करना रहेगा, यानी कि आपकी जो voter id है क्या वो लॉस्ट हो गई है या डिस्ट्रॉय हो गई, नहीं मतलब टूट गई है, या फिर आपके पास से कहीं पर भी खो गई है, यानी कि आपके पास से कहीं गुम गई है। तो आपकी जो इन तीनों कैटेगरी में से कौन सी कैटेगरी आपके पास फॉलो होती है, जो भी होता है उसे आपको सिलेक्ट करना। जैसे मैंने इसमें यहाँ पर दिखाया कि अब हमारा जो voter id card है वो डिस्ट्रॉय हो चुका है, यानी कि टूट गया है या लॉस्ट हो गया है। जो भी आपको सूटेबल लगता है आपके अनुसार ही आप उसमें लगाएंगे क्लिक, जो भी रहता है इसके ऊपर एक आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे आप नेक्स्ट करते हैं यहाँ पर आपको प्लेस पूछेगा। ये सिंपल प्रोसेस है। इसमें यहाँ पर आपको जो है ASHTA जो भी मतलब आपका जो एड्रेस है, सिटी का नाम है, वो लिखना रहेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको कैप्चा कोड डालना है। सिंपली आपके कैप्चा कोड डालने के बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड आपके सामने आ जाएगा। फाइनल सबमिट किया, इस प्रकार की पूरी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। ठीक है, ये कंप्लीट होने के बाद लास्ट में नीचे कंफर्मेशन का ऑप्शन रहता है ओके। जैसे आप ओके वाले कंफर्मेशन को सिंपली उसको वेरीफाई करेंगे, उसके बाद में देखेंगे आपके सामने एक मैसेज आएगा जिसमें आपका रेफरेंस नंबर भी आपको दिखने लगेगा। जैसे कि यहाँ पर नीचे दिया गया है आपके सामने ओके वाला ऑप्शन। ठीक है, ये वाला ऑप्शन आपके सामने आ चुका है। जैसे ही हम उसके ऊपर क्लिक करते हैं, are you sure submit, इसके ऊपर यस करना है। यहाँ पर आपको रेफरेंस नंबर आपके दिखने लगेंगे, चाहे तो आप इसे नोट कर सकते हैं।